Hello friend, welcome to my channel. तो आज हम HCF के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले HCF होता क्या है? HCF होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, और जैसे कि एक होता है फैक्टर और एक कॉमन फैक्टर। फैक्टर को हम हिंदी में बोलते हैं गुणखंड, या तो हम इसको अपवर्तक भी बोलते हैं। और कॉमन फैक्टर को हम बोलते हैं समावर्तक। तो जैसे फैक्टर हमेशा किसी एक संख्या का होता है, जैसे चार का फैक्टर, चार का फैक्टर आ गया दो गुणा दो, एट का फैक्टर दो गुणा दो गुणा दो, सिक्स का फैक्टर दो गुणा तीन। तो इस प्रकार से किसी एक का ही होता है। और कॉमन फैक्टर क्या होता है? किन्हीं दो संख्याओं का कॉमन फैक्टर, मतलब दो संख्याओं में से हम उससे कॉमन निकालेंगे। जैसे मान लेते हैं एट एंड सिक्स, एट के फैक्टर के आगे दो गुणा दो गुणा दो, एट के फैक्टर ये हो गए, और छः के फैक्टर के आगे सिक्स के फैक्टर टू इंटू थ्री। अब हम इन इनमें कॉमन देखेंगे। एट में क्या है दो दो दो, और छः छः में क्या है दो गुणा तीन। तो इसमें कॉमन क्या है, एट में दो है तो इसमें भी दो है, तो क्या आ गया एक आ गया दो। उसके बाद इसमें दो है, इसमें दो नहीं है, इसमें दो है, इसमें तीन है, तो एक ही आ गया हमारे पास जो क्या है दो है। तो क्या मैं बोल सकता हूँ कि दो ही ऐसी अधिकतम संख्या है जो आठ और छः को विभाजित करती है। तो दो हमारा क्या आ गया हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। तो ये ही हमारा हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होता है, मतलब कि जो किसी दो संख्याओं में से कॉमन जो होता है वो ही हमारा हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होता है। आइए कुछ एग्जांपल्स करते हैं। जैसे फर्स्ट एग्जांपल है find out the HCF of twelve and twenty four. Twelve and twenty four के HCF निकालना है हमने। तो जैसे ट्वेल्व एंड ट्वेंटी फोर है, तो सबसे पहले हम इसमें क्या करेंगे, ट्वेल्व का फैक्टर करेंगे और उसके बाद ट्वेंटी फोर के फैक्टर करेंगे। तो सबसे पहले ट्वेल्व के फैक्टर करते हैं। फैक्टर को हम हिंदी में बोलते हैं गुणखंड। तो ट्वेल्व के गुणखंड करते हैं, दो टू इंटू सिक्स होते हैं ट्वेल्व, एंड टू थ्री जा सिक्स एंड थ्री वन जा थ्री। तो ट्वेल्व के फैक्टर आ गए हमारे पास two into two into three. उसके बाद ट्वेंटी फोर के फैक्टर करेंगे, ट्वेंटी फोर के फैक्टर के आगे टू ट्वेल्व जा ट्वेंटी फोर, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू थ्री जा सिक्स और थ्री वन जा थ्री। तो ट्वेंटी फोर के फैक्टर आ गए two into two into two into three. तो इनमें कॉमन क्या है? ट्वेल्व में दो भी है और इसमें भी दो है, तो एक आ गया दो। इसमें दो है, इसमें भी दो है, तो एक दो। इसमें तीन है, इसमें दो है, तो ये नहीं है। इसमें तीन है, उसमें भी तीन है, तो तीन भी आ गया। तो इसका मल्टीप्लाई कर लेंगे, two into two into three, दो दूने चार, चार को तीन के साथ गुणा करने पर बारह आ जाएगा। तो बारह क्या आ गया हमारा? एच सी एफ आ गया। बारह एंड चौबीस का बारह हमारे पास एच सी एफ आ गया। तो इस प्रकार से एक और एग्जांपल करते हैं, जैसे find out the H C F of eighteen and twenty one, अठारह और इक्कीस का एच सी एफ क्या होगा। तो सबसे पहले हमने क्या करना है, गुणनखंड निकालने हैं। तो गुणनखंड हम सबसे पहले किसके निकालेंगे, इसके एटीन के, उसके बाद फिर इक्कीस के गुणनखंड निकालेंगे। तो जैसे एटीन के गुणनखंड निकालने हैं सबसे पहले, तो एटीन के गुणनखंड आ गए टू नाइन ज़ा एट, और उसके बाद दो के साथ मल्टीप्लाई नहीं होता है, ये दो के साथ डिवाइड नहीं होता है, तो हम थ्री से करेंगे। थ्री इंटू थ्री होता है नाइन, तो थ्री वन जा थ्री। तो एटीन के गुणनखंड के आगे two into three into three, उसके बाद सेकंड क्या था ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन के गुणनखंड निकालेंगे। तो ट्वेंटी वन में हम देखते हैं कि ये दो के साथ नहीं जाता है, तो ये तीन के साथ इसको हम डिवाइड करेंगे, तो थ्री इंटू सेवन होते हैं ट्वेंटी वन, और सेवन वन जा सेवन, तो ट्वेंटी वन के गुणनखंड के आगे थ्री इंटू सेवन। तो इनमें कॉमन क्या है, एटीन में दो है, इसमें दो नहीं है, तो ये नहीं आएगा। इसमें तीन है, इसमें तीन है, तो तीन आगे, और इसमें तीन है, इसमें सात है, ओनली थ्री ही हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है एटीन एंड ट्वेंटी वन का। तो, तो इस तरह से हम एच सी एफ निकालते हैं। और ये जो विधि है, इस विधि को हम बोलते हैं प्राइम factorization method. और कल हम इसकी सेकंड मेथड को पढ़ेंगे, जिसका नाम है डिवीजन मेथड, जिसका नाम है डिवीजन मेथड। और आज जो हमने जिस विधि से पढ़ा उस विधि को हम बोलते हैं प्राइम factorization method. फैक्टर करके निकाल रहे हैं ना, तो इसको बोलेंगे हम प्राइम factorization method. तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। अच्छी लगी वीडियो तो लाइक करना, कमेंट करना एंड सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।